हलो बच्चों नेक्स्ट पॉइंट का नंबर बताओगे और इसके बाद हम लोग एक सम बनाएंगे ओके यस पिटा बोलना एक क्वेस्टन है बच्चों जादा सुनना सब कोई हैं एक क्वेस्टन पूछ रहा है ये इसके आवाज आप लोगों तक नहीं पहुचेगी हम आपको क्वेस्टन रिपीट करेंगे बोल वो बताएंगे जब एस फाइव या जब एस वन पढ़ाएंगे न पहली बार तब बताएंगे फिर भी अभी पूछा है तो अभी बता देते दो तिन लाई ना जैसे आप मालो depreciation का example में लेता हूँ तो depreciation में asset पे बच्चे ने पूछा सर accounting principle accounting method और accounting basis क्या है so I'm just taking the help of an example of depreciation तो आपको depreciation charge करना है एक asset पे क्योंकि आप उस asset को use कर रहे हो and by using that you are exploiting that asset you are you are consuming that asset gradually एक गाड़ी है आप लगातार use कर रहे हो थोड़े दिन के बाद वो खतम हो जाएगे थोड़े सालों के बाद तो consuming it so you have to charge some expense some loss on account of that car every year in your profit and loss account इस पे कोई doubt है this is an accounting principle तो अब आप जो depreciation calculate करोगे तो calculate करोगे तो आप बोलोगे sir मेरे को working life estimate करना है मेरे को scrap estimate करना है अब इस estimate करने के लिए या मेरे को asset command पालोगे रिवाल्यू करना है रिवाल्यूसिन नाम सुन थे है रिवाल्यूसिन तो मेरे रिवाल्यूसिन का basis क्या होना चाहिए market से price ले के आऊं या किसी expert को बुला के लाऊं वो बना दे मेरे को इस अब सारी चीजे पढ़ोगे आप लोग टाइमस टुका मा तो मेरा basis of valuation क्या होना चाहिए फिर आया कि सर straight line से depreciation मारूं या WDV से मारूं तो straight line होगा कि WDV होगा that is method of depreciation valuation का basis market से ले के आएंगे कि expert से ले के आएंगे कि inflation index से ले कर के आएंगे that is basis of valuation तो principle जो आप कर रहे हो method amount कैसे निकाल रहे हो basis किसका help ले करके आप वो amount निकाल रहे हो तो यह सब सब चीज मिला करके अलग-अलग-अलग नाम करन होना जरूरी नहीं है बट तुमने पूछा तो मैंने नामवाईज explain किया बट आपको ऐसे नामवाईज जानने की जरूरत नहीं है everything that you do for providing depreciation is a policy लेकिन अभी क्या हुआ है पेछले कुछ सालों में कि depreciation का जो change होता है जो नाम आया बोलके अभी से बोलेंगे depreciation का जो change होता है ना उसको policy change नहीं बोलते उसको estimate change बोला जाने लग गया है और यह recent change हुआ है अब कभी भी depreciation का आप method change करेंगे ना तो retrospective करने का जरूरत नहीं पड़ेगा जो पहले पढ़ता था अब नहीं पड़ेगा यह भी recent change आया है accounting standard 10 आने के बाद जो 10 revise हुआ ना उसके बाद से तो just for your information अभी तुमको मैंने बताया लिखो क्या लिखा copy में paragraph number बताओगे 9 जानते तो होंगे इसके बारे में यह तो बहुत popular सा एक paragraph है हर बच्चा इसके बारे में जानता है हम जो चीज आपको extra बताएंगे उस पे ध्यान करना 10-10 marks, 15-15 marks का practical question आता इससे ओके लिखो A an entity prepares an entity entity, business man, company जो भी अपना financial statement बनाती है हम लोग उसको entity बोलते है कई बार entity, कई बार बोलेंगे reporting enterprise क्या बोलेंगे reporting enterprise reporting मतलब जो अपना financial statement report कर रही है, बना रही है, बता रही है ठीक है क्या लिखा, an entity prepares its financial statements बार झुवधा बबखरे हैं लोगा लोगार इस्वा फुप आट बच्ठचित बहाँ आटेंशने रारावे लोगा खवाशने राटBERG को को to close its business it does not want to to curtail its operations curtail word समझते हो लिखो और लिखके फिर बताओ curtail word का meaning समझते हो cut down छोटा कर देना कम कर देना को curtailment बोलते हैं close कर देना मने बंद कर देना curtail कर देना मने कम कर देना वो closer के जैसा ही है curtailment तो कोई भी entity को going concern बोलते हैं आपना all entities are going concern उसके पीछे thought process क्या है कि वो company continue करेगा for a long period of time उसी को देखिये कैसा words पे मैंने लिखाया है when an entity prepares its financial statements it believes that below it has no intention to close its business neither does it want to curtail its operations be medical the entity is viewed V-I-E यह spelling is viewed oblique considered as a going concern as a going concern concern यहाँ पे entity को बोलते हैं I'm a concern I'm concerned verb वाला concern नहीं concern entity को बोलते हैं going माने जो चलता रहेगा so an entity जो continuously चलता रहेगा that's a going concern entity okay that's a going concern full stop आगे लिखो C number कितने accounting standards in syllabus में 27 27 में से आप समझ लो 26 26 number of accounting standards even 27 का सताइस भी बोल सकते हो they are prepared रुको रुको बोलने दो they are prepared and gave respect to this idea of going concern मतलब एक accounting standard हिंदुस्तान में ऐसा नहीं बनाया हुआ है जिसको non-going concern apply करता है मतलब non-going concern के लिए कोई accounting standard है ही नहीं तो फिर फिर वो लोग क्या करते है मान लोग कोई non-going concern है तो वो कैसा financial statement बनायेगा हम अभी बढ़ाएंगे और एक going concern कैसा financial statement बनायेगा वो हम 125 क्लास में बढ़ाएंगे और यह हम खाली 20 मिनट में बढ़ाएंगे मतलब यह कितना कम important है आप समझ जाओ गज़ति लिखू All the accounting standards see number point All the accounting standards are prepared are prepared to be followed by a going concern entity D number ये तीनो पराग्राफ समझ में आया ये तीनो पराग्राफ इजी था D number जिसके लिए परा बिल्ड हुआ है ये पूरा जो पढ़ा ही हो रहा है वो इस परा के लिए D number के लिए मान लो हमको सब कुछ दाउन करना है I had decided I am going to close everything in the next two years I am going to shut down, close the shop close the shop बन करना है मेरको सब कुछ finally decided everything, एक division नहीं बेचना सब कुछ बन कर देना है decided, board of director ने decide कर लिया, everything is to be closed बेचो सारा asset को बेचो सारा liability को payment करो क्या बोला समझे क्या बोला second line सारा asset को बेचो सारा liability को पे करो जो पैसा बचे, shareholder को distribute करो, जाओ घर liquidation पे जाना है मेरको close करना है तो सर फिर accounting कैसे करेंगे फिर आप जब तक closer चलता रहेगा closer भी तो इतना जल्दी नहीं हो तो time लगता है 2-3-4 चार लग जाते है असेट सब बीचने तना असान थोड़ी है यह ब्रेड है तोड़ी है कि रोज सूब बिख जाएगा अंदा है बड़ी बड़ी plant machinery factories है वक्त लगेगा बिखने में 2-3-3 साल नॉर्मल है तो सर फिर उस पीरिड में accounting कैसे होता है बताये न सर में प्रबब हम लोग को वो है करते क्या है फिर आप लोग पहला बात सारे accounting standard को जला के फेक देते हैं हम लोग AS follow नहीं करेंगे 2-3 फिर क्या करते हैं हर asset जितना asset है balance sheet में उसको full form realizable value पे लिखेंगे किस पे realizable value पे लिखेंगे सर एक्जांपल जैसे मान लो प्लांठेंड मसीनरी है opening balance है 40,000 रुपीज opening balance है 40,000 रुपीज ध्यान से सुनना मज़ा है आपको opening balance है 40,000 रुपीज remaining life है 5 साल scrap है 0 अगर कोई going concern होता अगर कोई going concern होता एक साल बाद यह opening balance है opening बोल दिया था ना opening बोला था ना thank you तो वो depreciation कितना PL में लिखता और balance sheet में asset कितना लिखता thank you क्योंकि आप आज तक पूरी जिंदगी जब से accounting कर रहे हो going concern कहीं कर रहे हो फट्ट से बोला ना 8,000 32,000 बोला ना तुम अरे बोलो हां बोला यार जो बोला उसको तो मानो आपने राइट बोला बत मेरी entity ये लिए लिए जिसका data में दे रहा हूं वो going concern नहीं है going concern नहीं है is asset का realizable value is asset का realizable value 21,000 है as on 31st March 2024 ये opening balance 1423 हां बोल रहे बबबा ये 31,3,24 realizable value 21,000 answer दे दो हम मानेंगे आप अच्छे बच्चे हैं बोलो depreciation 19,000 सर ये सब ये सब वेकार ये सब वो करता है जो अपना financial statement GC पे बनाता है going concern पे हम लोग कौन है non going concern तो सर आप क्या करेंगे हम अनोखा काम करेंगे तो सर आप क्या करेंगे हम अपनी asset को realizable value पे लिखेंगे किस पे realizable value पे कितना है realizable value 21,000 opening value 40,000 तो 40 को अगर 21 बनाना है तो 19,000 का depreciation हो गया है हम 19 का depreciation लिखेंगे इदर देख ज़रा है मेरे पास कुछ stock है समझ गया न क्या हो रहा है सुन ज़रा मेरे पास कुछ closing stock है closing stock cost है 20,000 cost net realizable value please मत बोलना word सुना हुआ नहीं है सुना हुआ नहीं है net realizable value of inventory word सुना हुआ है thank you लौडली पूलो नटा तेंगे निरे बबबा NRV है 36,000 कितना में inventory लिखोगे 20,000 क्योंकि तुम going concern हो मैं 36 पर लिखोँगा hello क्यों सर आप 36 तुम क्यों लिखा 20 पर बोल नहीं नहीं क्यों लिखा क्यों क्या rule था सर अम लोग वो whichever is lower क्या करते हैं न क्या करते हैं बोलो बिटा अम लोग रूल पड़े हैं सर इन्वेंटरी जार वेल्यूड एट या रिकोड़ेड एट कोस्ट और NRV विचेवर इस लोवर तो ऐसा तो तुमें एस्टू में पड़े हो ना हम तो एस को जला दिये हम तो जला दिये हम तो non going concern है हम तो follow नहीं करेंगे इसको तो कि एस को तो going concern वाले लोग follow करते हैं तो सर फिर आप क्या करेंगे हम तो realizable value पर value करेंगे और here are realizable value तो तो आप 36,000 पर लिख देंगे तो सर ये profit नहीं लिख दिये आप stock को over value नहीं कर दिये तो आप एक anticipated profit नहीं लिख दिये तो आप एक एंटिसिपेटेड प्रॉफिट नहीं लिख दिये अरे तो हम बिखने वाले हैं भाई 1. एस फालो नहीं करने का 2. सारा असेट को realizable value पर लिखने का और सारा लाइबिलिटीज को payable value पर लिखने का repeat सारा लाइबिलिटीज को payable value पर लिखने का असेट को realizable value पर लिखने का पर लिखने की जगए ना मेरा appreciation of fixed asset भी हो सकता है इदर देखो ना तुम लोग 40 का 21 देखा तो तुम लोग क्या बोला 19,000 is depreciation for non-going concern and for going concern it is 8,000 तुम बोला ना मानलो मेरा market price होता 46,000 तो मेरे को credit side में depreciation लिखना पड़ता तो फिर में depreciation वर्ड नहीं लिखता मैं बोलता appreciation in the value of the asset तो सर ये तो going concern क्या ये तो conservatism के against में है तो हमको कौन सा conservative होना है हमको तो मरना है so when you close the shop आप जो पढ़के आए होना उस rule पे नहीं बनेगा message clear ये doubt है good ना अच्छे एक बात बताओ आप लोग ये करते हैं क्या जिसे कोई creditor है क्या creditor 40,000 रुपीज है मेरी balance seat में ठीक है इसको अगर payment करेंगे ना हम तो हमको discount मिलने वाला है 5,000 रुपीज इसने हमको बोला है कि within 3 months अगर आप pay कर देते हो within 3 months आप अगर pay कर देते हो तो आपको 5,000 रुपीज का discount मिलेगा आपसे question पूछ रहा हूँ क्या आप इस 5,000 को इसी साल के income में लिख लेते हो good क्यों नहीं लिखते हो बोलिए क्यों नहीं लिखते हो आप इसको income में 5,000 को anticipated income लिखना मना है there is a concept of conservatism याद होगा जो बोलता है provision for bad debt तो बनाओ but provision for discount on creditor को record मत करो but हम है non-going concern हम तो करेंगे क्योंकि हम तो finally pay करेंगे तो 35 भी pay करेंगे न जल्दी बोलिए तो हम तो 35 में लिखेंगे 5000 इंकम में भी लिखेंगे got the point clear अब और जरा सुन जरा अच्छा बात मेरे एक डेटर है 1 lakh रुपीज का डेटर टोटल डेटर मेरे 1 lakh के है मान लो सब डेटर मिला जुला के 2% का provision for bad debt हमेशा बनता है मेरा anticipated loss मतलब provision for bad debt जानते हो न 2% का provision for bad debt मेरा हमेशा बनता है अब डेटर के साथ एक problem है मेरे यहां पर कि डेटर लोगों का ना कुछ माल delivery और successful installation के कुछ मेरे conditions है हम machine बेचते हैं मानलो हम यह बेचते है तो उनका installation करना पड़ता है उनको successfully service करना पड़ता है अगर वो नहीं करेंगे ना तो मेरा और रुपिया डूब जाएगा अब अगर हम going concern है तो हम हमेशा service करते आए है हलो तो हमारा 2% provision for bad debt बनेगा एक लाग का 2% 2000 रुपीज पर अगर हम non going concern हुए तो मेरा और रुपिया डूबेगा 2% तो normal है वो तो डूबेगा ही मेरा और 19,000 रुपिया डूबेगा तो क्यों डूबेगा क्यों बहुत सारा successful installation नहीं कर पाएंगे बहुत सारा लोगों का और भी मेरा काम है data लोगों का जो हम नहीं कर पाएंगे अगर हम going concern रहते तो कर पाते हम ऐसा से करते हैं पचास साल से पर अम यहां नहीं कर पाएंगे क्योंक हम तो दुकान बंद कर रहे हैं तो वो data लोग भी मेरे को पैसा नहीं देगा so my realizable value is not going to be 1 lakh minus 2000 it's going to be further reduced by 19,000 so be very careful जब आप मेरी balance sheet बनाओगे न तुमारी balance sheet जो बनती थी न वो तो आराम से बन जाएगी पर non going concern की जब बनाओगे तो be very careful लिखो A में क्या लिखा एक मिट्टी अभी हुआ नहीं है A में क्या लिखा हाँ वो ठीक है B हाँ ठीक C हाँ ठीक है मैं समझगा अब लिखो D लिखो E If an entity is not a going concern is not a going concern then Roman 1 वो क्या क्या करेगा तीन बात हम बोले थे पहले वो तीन लिखो फिर एक फोर्थ बात भी बोलने वाले हैं क्या क्या तीन बात हम बोले थे is follow नहीं करेगा लिखो it will not it यहाँ पर entity है Varun Agarwal जड़ा आप microphone बंद करो क्या लिखो it will not follow accounting standards Roman 2 क्या बोले थे हाँ it will record की जगा मैं word लिख रहा हूँ value value करके record ही करेंगे तो हम value word लिख रहे हैं आप record लिखो के तो कोई डाटेंगे नहीं हम value करके ही recording होती है तो मैं लिख रहा हूँ it will value its assets at realizable value c number Roman 3 sorry Roman 3 it will value its liabilities it will value its liabilities at payable value PL balancer बनेगा सर ये बात लिखा नहीं रहा हूँ एक फोर्थ बात जो बहुत important है going concern एक fundamental accounting अजाम सने हम क्या कर रहे हैं अभी तोड रहे हैं उसको अगर हम going concern रहते तो हमको बताने का जरूरत नहीं है कि हम going concern के हिसाब से financial statement बनाया है लगिन अगर हम non going concern हैं तो disclose करना याद कल कल बोले थे ये बात तो वो वाला बात लिखा रहे हैं फोर्थ नंबर पॉइंट इट हैज तो गिव ए नोट तो गिव गिव ए नोट नोट मने नोट सोन अकांट मे एक परग्राफ बनायेगा इट तो गिव ए नोट स्ते इट इट इंग अर्णिट इट गुटिव ए इट ट अनुट इट ड़र ट परग्री शाय है याद दिध अर्गव ए नोट बार चार रंऴ। full stop it will also state it will also state it will also state the basis the basis of preparation of financial statements if you don't have going concern basis follow what have you done you will tell that we have written realizable value and liabilities payable value I have written it will also state the basis of preparing the financial statements IE that is assets and liabilities are valued that is assets and liabilities are valued at realizable oblique payable values we have to write two sentences we have to write two sentences we have to write one is that we have not made going concern balance sheet and one is that we have to write and one is that we have to write practical discussion practical discussion some some draft some solve discussion now we have to write book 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 reads as पर आप लोग। खोलिएगा। खोले। पेज नमबर थ्री। क्वेश्चन नमबर वन देखिएगा। हम लोग आज ना खाली डिसकस करेंगे। कल इसको पेन और पेपर पे सॉल्व करेंगे। कि आज हम लोगों के पास टाइम नहीं है। I just wanted to show कि यह किस तरह के सम आपके एक्जाम में आ सकते हैं। So just see it. We'll do it tomorrow. पढ़िए क्वेश्चन को. क्वेश्चन नमबर वन पेज नमबर थ्री आप लोगों को अगला पांच मिनट तक रीड करना है। Just read it carefully. क्वेश्पली झाल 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 क्वेश्चन पढ़े? कोई भी एक word, sentence, कुछ भी चीज जो नहीं समझ में आया, पहले पूछू, एक बच्ची ने बोला, sir, I number point का meaning बताईएगा, हम बताएंगे, और कुछ, E number point, deferred cost क्या होता है, hello, deferred cost क्या होता है, ठीक है, पहले आप ये दोनों बात सुनी अच्छे से, उसके बाद हम लोग question के बारे में बात करेंगे, and then, घर चलेंगे, deferred expenditure का मतलब है, जिसको आप लोग 11th, 12th में, B.com, first year वगएरा में, deferred revenue expenditure के नाम से सुनते थे, मान लिजिए, मेरी company का formation हुआ, अभी एक नया company बनाया, मैंने मान लो, Luxe Advisory Services Private Limited, मेरे चारण accountant ने, मेरे से 40,000 रुपया दिया, company बनाने का, meaning समझते हो, company form करेंगे, तो formalities पूरा करना पड़ेगा, law का class चालू हो गया, law का class, registrar of companies का नाम आने लग गया है, class में, company formation करने में, खर्चा लगता है ना, articles of association बनाना है, memorandum बनाना है, सब कुछी तो करना पड़ेगा ना, name clause अप्रूफ कराना है, तो सब मिला करके, उसने 40,000 का मेरे से fees लिया, हम payment कर दिये, क्या बोलते हैं, इस expense का नाम, yes, नाम मालूम है आप लोगों को, क्या नाम है फिर से बोलो, preliminary expense, अब rule ये हो गया, इंडिया में, कि ये expense, first year में, PL में जाता है, क्या बोला, ये expense, first year में, PL में जाता है, done, अब मेरे accountant ने, या किसी एक accountant ने, क्या किया, इसको defer कर दिया, expense ही तो है न, preliminary expense नाम बोला, तुम तो नहीं बोला, land and building, hello, plant and machine भी नहीं बोला, preliminary expense बोला, तो expense बोलते हैं, नाम से क्या गंदा रहा है, कहा जाना चीज को, P&L में जाना चाहिए न, मेरा accountant ले गया, balance seat में, वो भी कितना, 32,000, क्यूं, 8,000 PL में डाल दिया, क्या किया जरा बताओ तो पूरा बात, पांच साल में अमोर्टाइस कर रहा है, वो बंदा, depreciation का दूसरा नाम है, amortization, तो exactly depreciation वाला accounting हुआ की नहीं देख के बताओ, 8,000 वो PL में भेज दिया, amortization of preliminary expense, 32,000 balance seat में भेज दिया, deferred cost, क्या नाम दिया, deferred cost, यह होता है, deferred cost, अगर किसी expense को हम, PL में नहीं भेज के, या थोड़ा मुड़ा PL में भेज के, बाकि balance seat में भेज देते हैं, तो balance seat में उसका नाम, deferred cost होता है, किसने पूछा था, deferred cost का मतलब मैं समझा दिया, second, और कौन सा लाई ना आपने पूछा, आई, prepayment penalty बोलते हैं हम लोग, क्या word है देखिए, early payment penalty है ना word, सुनी एकदम fact बोल रहा हूं, जो भी है, एकदम सच, एक car loan है मेरी balance seat में, अभी, छे महिना पहले मैंने गाड़ी खरी दिये, 18,00,000 रुपय का car है, ICICI bank से loan है, car खरीदना, loan लेना समझ में आता है, agreement में लिखा हुआ है, अगर within three years, हम इसको prepayment करते हैं, 5% का prepayment penalty लगेगा, हमको बोला है वो लो, well disclosed fact है, और ये सच है, क्या मतलब है, आज मेरा balance seat में loan बचा हुआ, मानलो, 16,00,000 रुपया, 2,00,000 हम पे कर दी अलरड़ी, 2,00,000 जो पे किये, वो regular payment था, prepayment नहीं था, installment आता गया, हम पे करते गए, अब year end आया, 31st मार चाने वाला है, आया तो हमको balance sheet में loan लिखना पड़ेगा, हम phone की ये banker को, ऐसे ऐसे bank के manager को, हम बोले हमको पे करना है था, अभी, पूरा 16,00,000 पे करना है, मेरा lottery निकला है, मेरा पैसा आगया, हमको पे करना है, क्या बोला, 16,80,000 देना होगा, हलो, क्या बोला वो, शर आप जल्दी payment करेंगे, और आपसे ज़्यादा पैसा लेगा, हम लोग तो उल्टा ही सुने थे, हम लोग को तो discount मिलता था, आपका penalty लग रहा है, सच है ये, सोचिए, ऐसा क्यूं है, हडबडाना नहीं है, अराम से बोलना, न तो बैंक पागल है, न हम, जब वो agreement कराया था, तो हमको बोला था ना, और हम हाँ बोले थे न, तब तो हम sign किये न, मेरा बिना sign के तो agreement नहीं हुआ होगा, और वो भी disclose किया न, और हम जानते नहीं है, कि पहले payment करने से discount मिलता है, हम भी तो जानते होंगा न, जब तुम जानते हो तो, तुम तो 19 साल का है, हम तो 52 साल के हैं, जल्दी बोलो हाँ, तो भी हम इसको agree क्यों किये, बैंक लोन में ऐसा ही चलता है, क्रेडिटर को पहले payment करो, वो discount देगा, बैंक लोन को पहले payment करो, वो PPP लेगा, क्या PPP full form? Pre-payment penalty लेगा, वो बच्ची बोलने को सिस करने वाली है, वो बच्चारी का मुझ से कुछ नकुछ निकलने का कोसिस हो रहा है, वो बच्चा भी राइट बोल रहा है, Red Dessert, क्या नाम बटा? Shreetam, तो कि उस बच्ची सुनते हैं, वो कुछ बोलने का कोसिस करी है, हमको लगता है वो राइट बोलेगी, क्यों बैंक वाला लोग लोग लोओन पेमेंट में प्रीपेमेंट पेनल्टी मांगता है, क्यों क्रेडिटर लोग जल्दी पेमेंट करते हैं तो दिसकाउंट देता है, एक मिट वो बच्ची बोल रही है, बस बस देखिए कितना अच्छा बात बोली, सुने आप लोग, could you hear, बच्ची ने बोला, आप लोग सुने जुम क्लास वाले लोग, बच्ची ने बोला, सर बैंक को जो आप अगला पांच साल, पांच साल का लोन था, अगला पांच साल जो आप पे करने वाले थे, इंटरेस् बैंक को अगला पांच साल तक, इंटरेस्ट इंकम बैंक का रुख जाएगा, बैंक इसके उपर साड़े 4 लाग का इंटरेस्ट इंकम कमाने वाला था, इसके लिए बैंक आप से 20 लाग लेने वाला था, हलो, बैंक तो इंटरेस्ट लेता है न, और आप उसको अभी पेमें कर देंगे तो 16.8 भी नहीं मांगेगा वो उसका चार साल का इंट्रेस्ट का नुक्सान नहीं होएगा जल्दी बोलो हाँ वो तो विचारा यही सोच के आपको पैसा दिया था ना कि इंट्रेस्ट कमाएंगे और आप उसको बोले ले आज ही पैसा ले ले अब वो विचारा कहां से दूसरा क्लाइंट कोच के लाएगा जिसको लोन देगा तो रुपिया उसके पास आइडल पढ़ा रहेगा कि नहीं कुछ दिनों के लिए जल्दी जल्दी बचलो फास्ट समझा करो तो अगर आइडल पढ़ा रहेगा तो वो उसका प्री पेमेंट पेनल्टी लेता है तो राइट करता है कि रॉंग करता है राइट करता है अभी पाच्छे साल पहले इंडिया में रूल आया housing loan के prepayment पे कोई भी bank prepayment penalty नहीं ले सकती चारू लाया housing loan गरीब आदमी का लोन है गाड़ी का लोन, अमीर आदमी का लोन है hello make it simple housing loan का prepayment पे कोई भी bank prepayment penalty नहीं लेगा अभी तिन्चार सल पहले रूलाया पर बाकी कोई भी लोन में अगर bank prepayment penalty मांगता है bank has the right to do that ये question का answer करो तो creditor लोग सला लोग फिर क्यों discount देता है जल्दी पैसा देने से हाँ जैसे दे कि वो बच्ची right बूल रही है जैसे उसको पहले पैसा मिलेगा फट से नया माल बना के उच्चा profit में बेचेगा माल ले 40,000 का माल है तुम 40,000 उसको देने वाला है वो बोला भाई अगर within one month दे दिया ना या within 10 days दे दिया 2% discount तुम दे दिया 800 रुपय calculation ठीक हो तुम कर ले तो ना से fingers पे 800 रुपय डिसकाउंट काटके तुम 39,200 उसको दे दिया वो 39,200 का नया माल बना करके 50,000 में बेच देगा फट से तो उसको 800 रुपय का नुकसान भी हो रहा है तो उसको 800 रुपय का नुकसान भी हो रहा है बैंक तो तुम से interest भी नहीं कमाया तुम सला अभी से payment कर देगा बैंक का तो अभी interest का meter चालू हुआ था और तुम prepayment penalty करके उसका विचारे का income ही बंद कर दिया तो prepayment penalty मांग कर Is he committing crime? Is the bank committing crime? No, it's rightfully done तो creditor discount क्यों देता है और bank penalty क्यों लेता है logic के साथ clear हो गया 2-3 minute और लेते हैं just 2-3 minutes balance sheet कौन से दिन का है जी? question paper वाला 31st March 21st March और आपको जो बनाना है balance sheet P&L कब का बनाना है 21-22 का न एक साल बाद का बनाना है न yes-no purchases दिया हुआ है ढूंडो न प्लीज yes-no बोलो sales दिया हुआ है opening stock तो balance sheet में होगा opening stock opening closing stock देखो न ने ने देखो है नहीं है नहीं बोल रहा हूँ देखो देखा going concern वाला क्या करेगा? going concern वाला क्या करेगा? sir वो 32,000 पे लिखेगा non-going concern वाला क्या करेगा? वो 40 पे लिखेगा तुम 32 पे क्यों लिखेगा? अच्छा तुम going concern हम non-going हाँ तुमको accounts का knowledge हमको realizable value का तुम 32 पे क्यों लिखेगा? cost और NRV whicheveries यह हम लोग कल बनाएंगे हाँ don't worry, आज खाली discuss कर रहे हैं और हम 40 पे क्यों लिखेंगे? क्योंकि आप realizable value पे लिखेंगे done? जाओ depreciation देखो मिला? तुम क्या करोगे? तुम मतलब when you are a going concern calculate करोगे? कैसे calculate करोगे? सर 65 दिवाइड भाइड भाइड दिवाइड भाइड दिवाइड भाइड भाइड यानि तेरा 13,000 आएगा 13,000 आएगा ठीक है ना? मेरा देखो मेरा देखो ठीक से हर बड़ाओ मत नहीं, depreciation है मेरा 5,000 का depreciation है बो लो कैसे? सर आप realizable value पे लिखेंगे आपका opening balance is 65,000 closing balance बन जाएगा 60,000 तो आप depreciation माइनस करके निकालेंगे agreed पक्का last वाला बात बोलके दिखाओ तो मानेंगे you are a good student सुनो कौन सा वाला आई नंबर पढ़ो पढ़ लिए? रुको रुको question पुछने दो पढ़ लिए उपर में loan देखो उपर में opening balance sheet में loan देखो loan मिला? अगर कोई going concern रहा going concern going concern तो वो loan का repayment आराम से करेगा जैसे करना चाहिए लगिन अगर कोई non going concern है तो उसको asset को बेच के liability का payment करना है? जल्दी बोली हाँ या ना तो इस 2500 के बारे में say something which make me feel good फिर से बोलो जोर से non going concern good boy, good girls non going concern वाले को ये 20 500 रुपीज देना होगा तो वो एक liability और एक loss दोनो record करेगा कभी भी आदमी loss लिखता है, साथ में liability होती है an expense comes with a liability an income comes with an asset उसी को बोलते dual aspect concept ओकी, खर ये बाद बाद में लेकिन going concern वाला क्यों नहीं लिखेगा जी, 2500 रुपीया का loss क्योंकि उसको थोड़ी prepayment करना है, वो अपना अराम से देगा ना, उसको जल्दी payment करने का थोड़ी हड़ड़ी है पर non going concern वाले को तो payment करना है, वो तो खतम करेगा अपना asset liability को so that's it, कल मिलते हैं कल ये वाला sum बनाएंगे